हेलो एवरीवन, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सभी लोग का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों बेसिकली बहुत सारे कैंडिडेट्स का ये कमेंट आ रहा है कि sir C I S F H C M और ए एस I वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनका ये कमेंट स्पेशली आ रहा है कि सर जो पेपर होने वाला है इसके प्रीवियस ईयर का पेपर एक बार डिस्कस करवा दो, जिसके माध्यम से हमें पता चल सके कि पेपर का लेवल कैसा रहेगा, क्योंकि पेपर इस बार जो दोस्तों आपका सी बी टी होने होने वाला है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। ठीक है, पहले पेपर आपका ऑफलाइन हुआ करता था, लेकिन इस बार से पेपर दोस्तों जो है आपका ऑनलाइन होने वाला है। तो चलिए अब देखते हैं कि क्वेश्चंस का लेवल कैसा रहेगा और क्वेश्चंस कैसे रहेंगे और कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों आपको एक चीज़ नोट करते जाना है कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछ रहा है और वो टॉपिक जो है मोस्ट वी आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल कहाँ हुआ था। ठीक है, आपका ऑप्शन है हरियाणा, पंजाब, गुजरात और मध्य प्रदेश। तो दोस्तों जो छत्तीसवां करंट अफेयर्स उस समय का है, ये कहाँ हुआ था? तो ये आपके गुजरात में हुआ था, ध्यान रखिएगा। ठीक है, कहाँ पे हुआ था? तो गुजरात में हुआ था, ये आपका बस पता होना चाहिए। दूसरा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के नेता कौन थे। ठीक है, यानी 1857 का जो क्रांति हुआ था उस समय में फैजाबाद से नेतृत्व किसने किया था? बहादुर शाह जफर, बेगम हजरत महल, नाना साहेब और मौलवी अहमदुल्ला। तो दोस्तों उस समय जो है आपके फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला ने किया था। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर जाते हैं। घनत्व यानी डेंसिटी का एसआई मात्रा क्या होता है, यानी एसआई से क्वेश्चन आपका पूछ सकता है, जो आपका किसी का भी पूछ देगा कि जैसे आपका चार्ज का पूछ देगा या फिर आपके फोर्स का पूछ देगा। तो घनत्व यानी डेंसिटी का ऐसा ही मात्रा क्या होता है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन है KG per metre, KG metre cube, के ग्राम मीटर क्यूब और केजी मीटर पर सेकेंड। तो दोस्तों आपका एसआई जो होता है घनत्व यानी डेंसिटी का, ये होता है केजी मीटर क्यूब। ठीक है, इसके बाद question number four, question number four कह रहा है कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों ये आपके लखनऊ में हुई थी ग्यारह अप्रैल को। तो कहाँ पे हुई थी? लखनऊ में। और कब हुई थी? तो 1936 में हुई थी, ध्यान रखिएगा। ठीक है, 1936 में हुई थी ये आपके कहाँ पे? तो लखनऊ में। ये आपको पता होना चाहिए। अब आपको बताना है कि इसके संस्थापक कौन थे। इसके बाद question number five, wings of fire के लेखक कौन है? यानी एक पुस्तक है most important wings of fire, और हम सभी लोगों को पता है कि दोस्तों जो विंग्स ऑफ फायर है किसके द्वारा लिखा गया था? आपके ऑप्शन है A P J Abdul Kalam, Shashi Tharoor, Pranab Mukherjee और चेतन भगत। तो दोस्तों जो विंग्स ऑफ फायर है बेसिकली ये ए पी जे अब्दुल कलाम जी के द्वारा लिखा गया था, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद question number six, question number six कह रहा है कि बॉम्ब साइक्लोन कहाँ आया था? एक साइक्लोन आया था कुछ दिन पहले, बॉम्ब साइक्लोन ये कहाँ आया था? ऑप्शन है बांग्लादेश, अमेरिका, इंडोनेशिया और चीन। तो बेसिकली दोस्तों जो बॉम्ब साइक्लोन था ये आपके अमेरिका और कनाडा, ठीक है, अमेरिका और कनाडा दोनों जगह पे प्रभावित किया था। आपको लेटेस्ट वाले साले पढ़ करके जाने हैं। इसके बाद दोस्तों question number seven, national agricultural innovation project दोस्तों है जो कब आया था? ठीक है, आपका ऑप्शन है जुलाई 2005, जून 2006, जुलाई 2006 और जनवरी 2004।
तो दोस्तों बेसिकली जो आपका इनोवेशन एग्रीकल्चरल इनोवेशन प्रोजेक्ट है, ये आपका आया था जुलाई 2006 में, ठीक है? और इसको लागू किया गया था कब? तो सितंबर में लागू किया गया था तो ये भी आपको याद होना चाहिए। इसके बाद question number eight question number eight कह रहा है कि यूथोपिया की राजधानी क्या है? यानी कैपिटल से भी आपका राज्य राजधानी से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यूथोपिया की आपकी कैपिटल पूछ रहा है, आपके ऑप्शन है आदिस अबाबा, आकरा, नैरोबी और काहिरा। तो दोस्तों आदिस अबाबा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब आपको बताना है कि काहिरा जो है, ये काहिरा कहाँ की राजधानी है? कहाँ की राजधानी है, ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। तो दोस्तों आप सभी लोगों के लिए सभी सब्जेक्ट्स की पीडीएफ जो है आपके जीके जीएस की, आपकी रीजनिंग की, आपके हिंदी की, आपके मैथमेटिक्स की और आपके इंग्लिश की, ये पाँचों सब्जेक्ट की दोस्तों जो कंबाइंड पीडीएफ है ओनली थर्टी नाइन रुपीज़ के अंतर्गत आपको अवेलेबल है। तो जिनको भी ये पीडीएफ लेना है सिंपली आपको इस नंबर पे nine double zero six nine one triple four six, ये जो आप नंबर देख रहे हो nine double zero six nine one triple four six, इस नंबर के ऊपर आपको व्हाट्सअप करना है और लिखना है हाई सी आई ए एस एफ, ठीक है। ये हाई C I A S F लिख करके आप मैसेज करोगे और ओनली थर्टी नाइन रुपीज़ के अंतर्गत ये सारे पी डी एफ्स आपको अवेलेबल है। ध्यान रखिएगा कि इस पी डी एफ के अंतर्गत आपके सेवेंटी प्लस क्वेश्चन अगर आप कर लोगे तो आप आराम से इसमें कर करके आओगे, यानी ये पढ़ लोगे तो सेवेंटी प्लस आप आराम से स्कोर करके आओगे, ठीक है। नाइन कह रहा है कि फिरोज शाह तुगलक जो थे उनकी आत्मकथा का नाम क्या था? तो दोस्तों जो फिरोज शाह तुगलक थे उनके किताब यानी जो आत्मकथा थी उसका नाम था फतूहत ए फिरोज शाही, ठीक है। फतूहत ए फिरोज शाही जो थी उनके आत्मकथा थी, यानी उनकी ऑटोबायोग्राफी थी। इसके बाद question number ten, Sumit Nagal का संबंध किस खेल से, यानी ध्यान रखिएगा कि आपके जो आ, खेल खिलाड़ी हैं उनसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो सुमित नागल जो है बेसिकली आपके टेनिस से जुड़े हुए हैं और टेनिस में कौन से लॉन टेनिस से जुड़े हुए हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। आपसे अगर मैं पूछ दूँ कि साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है, साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है, तो आपको बताना है, ठीक है। इसके बाद question number eleven, question number eleven कह रहा है कि वाणी जयराम को भारत का तीसरा सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा मिला है? तो ये उस समय का करंट अफेयर्स था, तो ये उनको पद्म विभूषण मिला था, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा यानी उस समय के हिसाब से। तो यानी बेसिकली प्रीवियस ईयर डिस्कस मैं इस वजह से करवा रहा हूँ ताकि आप देख सको कि किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आपको क्वेश्चन नहीं देखना है, आपको टॉपिक देख करना है, ठीक है। और आपको राइट डाउन कर लेना है कहीं नोटबुक में, कॉपी में। बाकी मैं आगे वीडियो में आपको सारा चीज़ डिस्कस करवा दूंगा, कोई उसमें इशू नहीं है, लेकिन आप एक बार नोट डाउन कर लो किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व कह रहा है कि हिंदी भाषा के विकास संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, यानी आर्टिकल पूछ रहा है कि हिंदी भाषा का जो है विकास किस में आता है। तो बेसिकली दोस्तों ये आपको बताना है, ये आता है आपका 343 में आता है, 343 फर्स्ट में आता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। 343 फर्स्ट में ही आता है कौन सा, हिंदी भाषा का विकास। इसके बाद question number thirteen, question number thirteen कह रहा है कि मौर्यकालीन अभिलेख की लिपि क्या थी, यानी दोस्तों जो मौर्य काल था जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य वगैरह थे और आपके अशोक वगैरह हुए, उस समय जो ये अभिलेख था यानी जो अभिलेख लिखा जाता था इसकी लिपि क्या थी, ठीक है। तो उस समय चार लिपियाँ थी, लेकिन इसमें से आपका ऑप्शन जो दिया गया उसमें से केवल एक ही होगा जो कि ब्राह्मी है, ठीक है। ब्राह्मी थी, खरोष्ठी थी, तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये कौन सी थी? ब्राह्मी थी। इसके बाद है question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है कि पानी में अस्थायी कठोरता सोडियम किस यौगिक से दूर की जाती है, ठीक है। अगर पानी में किसी तरह का यानी अस्थायी कठोरता हो जाता है तो ये किससे दूर किया जाता है? तो N A H C O three, ठीक है, सोडियम बाई कार्बोनेट से, ठीक है, सोडियम बाई कार्बोनेट से इसको बाहर किया जाता है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर बाद दोस्तों question number fifteen, question number fifteen कह रहा है कि लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों लोधी वंश की जो स्थापना थी ये कब हुई थी? तो चौदह सौ इक्यावन में हुई थी और ये किसके द्वारा की गई थी? तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा बहलोल लोधी के द्वारा। और लास्ट इसका शासक कौन था? तो ये थे आपके इब्राहिम लोधी, जिनके बीच में आपका बैटल ऑफ पानीपत हुआ था बाबर और इनके बीच में, ठीक है, 1526 में। तो ये लास्ट हो जाएंगे। और स्थापना कब हुई थी? तो इनकी चौदह सौ इक्यावन में हुई थी। और कौन किया था? तो बहलोल लोधी किया था। तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद question number sixteen, question number sixteen कह रहा है कि फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल में अंगूठा किससे दर्शाता है? जो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है, ठीक है, ये आपका हो गया इनका रूल है, तो ठीक है, इसमें अंगूठा जो है ये किसको दर्शाता है? तो ये बेसिकली बेस्ड है उनका चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में, ठीक है, यानी चुंबकीय यानी जो उनका है मैग्नेटिक फील्ड जो है जनरेट करता है उसकी तरफ वो इशारा करता है। इसके बाद question number seventeen, question number seventeen कह रहा है कि बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है, यानी बुक से क्वेश्चन आएगा, एक बुक और राइटर से क्वेश्चन आएगा। तो आपके पूछ रहा है कि बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है? तो दोस्तों आपका जो ऑप्शन हो जाएगा ये हो जाएगा कौन? अश्वघोष, ठीक है, बुद्ध चरित्र के लेखक अश्वघोष हैं। पाणिनि किसके लेखक हैं? अष्टाध्यायी के, ठीक है, ध्यान रखिएगा अष्टाध्यायी के हैं पाणिनि। नागार्जुन किसके लेखक हैं ये आपको बताना है, नागार्जुन किस पुस्तक के लेखक हैं? अश्वघोष हो जाएंगे। इसका सही जवाब सत्रह का कौन सा हो जाएगा? तो आपके अश्वघोष हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद question number eighteen, question number eighteen कह रहा है कि भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पे? आपका ऑप्शन है दिल्ली, आगरा, देहरादून, लखनऊ। इसका जवाब मैं नहीं दूंगा, इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। यानी केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है, इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है और जल्दी से बताइए कि कहाँ पे है। बाकी किसी का बताइए ना बताइए, लेकिन इसका जरूर बताइएगा। ये बताएगा कि आपका प्रिपरेशन है या नहीं है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, क्यू किसकी राजधानी है? क्यू दोस्तों जो है आपके किसकी राजधानी है? तो आप सभी को पता होगा कि क्यू जो है आपके रूस की, नॉर्वे की, हंगरी की और यूक्रेन की। तो दोस्तों जो क्यू जो है ये आपके यूक्रेन की राजधानी हो जाएगी क्यू, ठीक है। क्यू जो है किसकी राजधानी है? यूक्रेन की। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अंतर्राष्ट्रीय मार्स आइसिंग मैपिंग मिशन किसका है? तो ये दोस्तों आपके इसरो का है। अब इसरो की फुल फॉर्म पूछते तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अब नासा का पूछते तो नासा का आप खुद से बताओगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बंगाली भाषा की लिपि क्या होती है? बंगाली भाषा की लिपि दोस्तों ये क्वेश्चन आपका नहीं आएगा, ये प्रीवियस ईयर है तो प्रीवियस ईयर ही रहेगा, इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, ये बहुत प्राचीन हो गया।
आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर विद्युत घनात्मक पर क्या प्रभाव पड़ता है? ठीक है, अगर आवर्त सारणी में जो है आप बाएं से दाएं जाते हैं तो उसमें जो निगेटिव चार्ज है उसका क्या बढ़ता है? तो ये पहले घटता है और फिर बढ़ता है, या फिर अपरिवर्तित रहता है, या फिर बढ़ता है या फिर घटता है। तो दोस्तों ये जो है घटता है, ध्यान रखिएगा ये घटता है, ये घटेगा। ठीक है, तो I hope दोस्तों कि सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने ट्वेंटी वन क्वेश्चंस करा इसमें से आप अच्छे खासे क्वेश्चन का आंसर दे रहे होगे। अगर नहीं भी दे रहे हो तो कोई बात नहीं है, आपके पास अभी भी बहुत सारा टाइम बचा हुआ है। फिलहाल आपको करना क्या है, बस एक चीज़ करना है, और वो काम क्या करना है कि सबसे पहले दोस्तों आपको आ, सिंपली आ, जो मैंने बताया कि आपको ये पीडीएफ जो मैं दिखा रहा हूँ इसको परचेज करना है, और परचेज करने के लिए सिंपली आपको इस नंबर पर nine double zero six nine one triple four six इस नंबर के ऊपर आपको व्हाट्सअप करना है और लिखना है हाई सी आई ए एस एफ। और ओनली थर्टी नाइन रुपीज़ के अंतर्गत दोस्तों, ओनली रुपीज़ थर्टी नाइन के अंतर्गत ये सारी पे अवेलेबल जो पीडीएफ है ये आपको अवेलेबल है। तो जल्दी से जाकर के परचेज कीजिए और फटाफट अपने एग्जामिनेशन में अच्छा खासा स्कोर आप कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।